आज हम लोग बनाएंगे Methi Ke Parathe. ये जो Methi Ke Parathe हैं ना, आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से ये फोल्ड हो रही है। आज हम लोग तीन अलग अलग प्रकार के ये जो Methi Ke Parathe हैं ना वो बनाने वाले हैं। सबसे पहले तो हम लोग बनाएंगे गोल पराठा, ये देखिए इस तरह से। उसके बाद में हम लोग बनाएंगे चौकोन पराठा, उसके बाद में हम लोग बनाएंगे त्रिकोण पराठा। इस तरह से तीन अलग अलग प्रकार के पराठा बनाएंगे। और मैं आपको बता दूं ये जो पराठे हैं ना उसको बिना तेल के कैसे बनाते हैं वो भी बताऊंगी, और इसके साथ में खाने के लिए टमाटर की चटनी भी बनाएंगे। तो चलिए बनाते हैं टमाटर की चटनी और पराठे।
नमस्ते, मेरा नाम Laxmi Majagahe है। चलिए शुरू करते हैं आज की मजेदार रेसिपी।
Methi Ke Parathe बनाने के लिए हम लोग ये आधा किलो के करीब मेथी लिए हैं। मेथी को क्या किए हैं, अच्छी तरह से इनके जो पत्ते रहते हैं ना उनको तोड़ लिए हैं। तोड़ने के बाद में इनको अच्छी तरह से धो लिए हैं। धोने के बाद में हम लोग क्या करेंगे, इनको कट कर लेंगे बारीक बारीक चाकू की सहायता से। देखिए इस तरह से आप कट कर ले। ये देखिए हमारे जो सारे मेथी के मेथी जो है ना वो कट हो गई है। उसके बाद में हम लोग क्या करेंगे, एक पेस्ट तैयार करेंगे। पेस्ट बनाने के लिए हम लोग लिए हैं हरी मिर्ची, अदरक और लहसुन लिए हैं। इनकी क्या करें, अच्छी तरह से पेस्ट तैयार कर ले। ये देखिए हमारी जो पेस्ट है ना वो भी तैयार हो गई है। हमारे मेथी काट कर हो गया है, पेस्ट भी तैयार हो गई है। उसके बाद में हम लोग क्या करेंगे, डो तैयार करेंगे। डो तैयार करने के लिए क्या करें, एक बड़ा प्लेट ले। प्लेट में ही हम लोग एक प्लेट के करीब ही एक गेहूं आटा डाले हैं, ये देखिए इस तरह से। उसके बाद में इसमें ही स्वादानुसार नमक डाले, अजवाइन डाले हाफ टेबल स्पून के करीब। उसके बाद में इसमें ही हल्दी पाउडर डाले। इसमें ही हम लोग डालेंगे दो टेबल स्पून के करीब बेसन। बेसन को आप स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन बेसन डालने से क्या होता है, हल्का सा कड़क बनती है हमारे जो पराठा है ना वो। उसके बाद में हम लोग जो पेस्ट तैयार किए थे ना वो पेस्ट को डाले, देखिए इस तरह से। इसमें ही हरी धनिया डाले बारीक कटी हुई। आप हरी धनिया को स्किप भी कर सकते हैं, बिना हरी धनिया की भी ये जो पराठे ना वो अच्छी बनती है। इसके बाद में क्या करना है, इसमें ही कम से कम दो से तीन टेबल स्पून के करीब तेल डाले और सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। देखिए इस तरह से मिक्स करना है। हमने ये जो आटे को है ना अच्छी तरह से मिक्स कर लिए हैं। देखिए आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से ये मिक्स हुई है। उसके बाद में हम लोग क्या करेंगे, इसमें जो हम लोग कट करके रखे थे ना मेथी, तो वो मेथी को डाले, देखिए इस तरह से। और मेथी के साथ में आटे को ना अच्छी तरह से मिक्स कर ले। देखिए इस तरह से मिक्स करना है। मिक्स करके हो गया है। उसके बाद में क्या करना है, इसमें ही थोड़े थोड़े करके पानी डाले और इसकी डो तैयार करना है हमें। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा दही भी डाल सकते हैं, दही से भी इसका जो टेस्ट है ना वो बहुत अच्छा आता है। लेकिन मैं फिलहाल पानी ही डाल रही हूँ। पानी डाल के ही इसकी जो डो है ना वो तैयार कर ले। ये देखिए हमारी जो डो है ना वो तैयार हो गई है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से डो तैयार हुई है। डो तैयार होने के बाद में क्या करना है, हमको इसको तुरंत ही इसके पराठे बनाना है। इसको ज़्यादा समय तक रखना नहीं है। अगर आप ज़्यादा समय तक रखोगे तो क्या होगी, आपके जो डो है ना वो ढीला होने लगेंगे, क्योंकि इसमें मेथी भी है और नमक भी है। तो इसलिए इन्हें बहुत ज़्यादा रेस्ट करने के लिए ना रखें, तुरंत ही इसके पराठे बनाए। तो पराठे बनाने के लिए मैं एक लोई बना ली हूँ। ये देखिए इस तरह से लोई को क्या करें, आटे में टैप करें। आटे में टैप करने के बाद में इन्हें दोनों हाथ की सहायता से थोड़ा सा ये देखिए इस तरह से हाथ से बड़ा कर ले।
लोई को और इनकी पराठा बेल ले। जैसे हम लोग नॉर्मली रोटी बेलते हैं ना, बिल्कुल उसी, उसी तरह से इसकी जो रोटी है ना वो बेल लेना है। देखिए हमारी जो पहली पराठा है वो बन गई है। उसके बाद में हम लोग क्या करेंगे, दूसरी पराठा बनाएंगे। दूसरी पराठा हम लोग आटे की सहायता से नहीं बनाएंगे, तेल से बनाएंगे। ये देखिए लोई बना ली हूँ। लोई के ऊपर में क्या करें, थोड़ा सा तेल डालें, कम से कम हाफ टेबल स्पून के करीब, और तेल की सहायता से हम लोग ये जो पराठा है ना वो बनाएंगे। जैसे पूरी कैसे बेलते हैं बिल्कुल उसी तरह से। तो ये इन्हें बेल ले, देखिए इस तरह से बेलना है, बहुत ही आसानी से ये बेल जाती है। तो हमारी जो दूसरी पराठा है ना वो भी बन गई है। उसके बाद में हम लोग बनाएंगे चौकोन पराठा। चौकोन पराठा बनाने के लिए भी सेम उसी तरह से लोई बना ले। लोई बनाने के बाद में क्या करना है, इनकी गोल पराठा बेल लेना है। जैसे रोटी बेलते हैं बिल्कुल उसी तरह से बेल लेना है। रोटी बेलने के बाद में क्या करना है, रोटी के ऊपर में थोड़ा सा तेल लगा ले, कम से कम हाफ टेबल स्पून के करीब तेल डाले और इनके पूरे रोटी में क्या कर ले, लगा ले। देखिए इस तरह से लगाना है। तेल लगाने के बाद में क्या करना है, इनको दोनों तरफ से फोल्ड करना है। देखिए इस तरह से फोल्ड कर ले, एक एक बाजू से और ये दूसरी बाजू से, उसके बाद में आगे से और पीछे से इस तरह से चौकोन आकार देते हुए इनको फोल्ड कर ले। देखिए इस तरह से फोल्ड करना है। उसके बाद में थोड़ा सा टैप करें आटे में ये ये जो हम लोग फोल्ड किए हैं ना उसको, और रोटी बेल ले। देखिए इस तरह से चौकोन रोटी बेलना है। हमारी जो तीसरी रोटी है ना पराठा बेलकर हो गया है। उसके बाद में हम लोग चौथी पराठा जो है ना वो बेलेंगे। चौथी पराठा बेलने के लिए क्या करें, नॉर्मली वैसे ही लोई बना ले, लोई ले, लोई को आटा में टैप करें और रोटियां बेल ले। ये देखिए इस तरह से रोटी हमारी बेलकर हो गई। रोटी बेलने के बाद में क्या करना है, इसमें ही थोड़ा सा तेल लगा ले। तेल लगाने के बाद में क्या करना है, इनको फोल्ड करना है। ये देखिए एक साइड से पूरा फोल्ड कर ले, उसके बाद में दूसरे साइड से इस तरह से फोल्ड कर ले। तो इस तरह से क्या होती है, त्रिकोण जो पराठे हैं ना वो बनती है। उसके बाद में ये जो पराठे हैं ना इसको थोड़ा सा आटे में टैप करें, सॉरी पराठा नहीं बोल सकते अभी तो फिलहाल लोई है, तो ये लोई को क्या करें, आटे में टैप करें और इसको इस तरह से बेल ले, त्रिकोण पराठा आकार देते हुए। ये देखिए इस तरह से हमारे जो चार पराठे हैं वो बेलकर हो गया है। उसके बाद में करे, क्या करें, चारों जो पराठे हैं ना उनको एक थाली में रखें और हमको इनको सेकना है। सबसे पहले हम लोग तवा जो है ना वो पहले ही गर्म करने रख दिए थे। तवा हमारी अच्छी तरह से गर्म हो गई है। उसके बाद में हम लोग जब सबसे पहले पराठा बनाए थे ना वो उन्हें सेके। ये देखिए इस तरह से, तो इन्हें डाले और इन्हें सेक ले। तो एक मिनट मैंने डालकर सेक ली हूँ। उसके बाद में एक मिनट के बाद में क्या की हूँ, पलटा ली हूँ। पलटाने के बाद में क्या करें, इसमें ही एक टेबल स्पून के करीब तेल लगा ले, तेल डालना है और उसके बाद में पूरे जो पराठे हैं ना उनको लगा लेना है। देखिए इस तरह से जैसे नॉर्मली हम पराठा बनाते हैं ना बिल्कुल उसी तरह से बनाना है। उसके बाद में क्या करें, ये सरोते की सहायता से अच्छी तरह से तेल को जो है ना वो पूरे पराठा भर फैला ले। उसके बाद भी क्या करना है, दूसरी तरफ वो पलटा लेना है पराठे को। पराठे को पलटाने के बाद में इसमें फिर से तेल डालें, कम से कम एक टेबल स्पून के करीब या फिर हाफ टेबल स्पून के करीब, और तेल को भी फैला ले और इन्हें अल्टा पलटा कर कम से कम एक से दो मिनट पका ले। एक से दो मिनट हो गया है, हमारे जो पराठा है ना वो सीख चुकी है, इन्हें निकाल ले। उसके बाद में हम लोग चौकोन पराठा सेकेंगे। चौकोन पराठा बिल्कुल उसी तरह से सेम सेकना है। पहले एक मिनट सेकने दें। उसके बाद में पलटा ले। एक मिनट के बाद में, एक मिनट के बाद में क्या करना है, तेल लगा लेना है। तेल को अच्छी तरह से फैला ले। तेल फैलाने के बाद में इनको फिर से पलटा ले। पलटाने के बाद में फिर से तेल लगा ले और फिर से उसी तरह से इनको क्या करना है, सेक ले। देखिए इस तरह से, इसी तरह से सरोते की सहायता से हल्का सा दबाकर सेकना है। चौकोन हमारे पराठा जो है ना वो सेककर हो गया है। उसके बाद में हम लोग त्रिकोण पराठा सेकेंगे जो हम लोग बनाए थे। त्रिकोण पराठा भी सेम इसी तरह से सेकना है। पहले थोड़ा सा तेल लगा ले, फिर बाद में तेल को फैला ले और फिर बाद में जो भी <laughs> प्रोसीजर है इसके पहले हम लोग जैसे सेके हैं बिल्कुल उसी तरह से सेकना है। हमारे त्रिकोण पराठा भी सेक कर हो गया है। उसके बाद में हम लोग सेकेंगे जो हम लोग तेल से बनाए थे ना वो उसे पराठा, वो जो पराठा है ना उसको सेके। ये देखिए उसको भी बिल्कुल इसी तरह से सेकना है। हमारे जो चारों पराठा है ना वो अच्छी तरह से सिक चुके हैं। देखिए आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से हमारे जो पराठे हैं ना वो बनी है। उसके बाद में मैं बताऊंगी कि बिना तेल के हम लोग पराठे को कैसे सेकें। जैसे नॉर्मली पराठे सेकते हैं या फिर रोटी सेकते हैं बिल्कुल उसी तरह से सेकना है, बस इसमें तेल नहीं डालना है। इससे भी इसका जो टेस्ट है ना बहुत अच्छा आता है और खाने में भी अच्छी लगती है। और जो बिना तेल के खाते हैं ना पराठे या फिर रोटी, उनके लिए तो बहुत बेटर है। उसके बाद में हम लोग क्या करेंगे, चटनी बना लेंगे। चटनी बनाने के लिए गैस में एक कढ़ाई रखें, कढ़ाई को अच्छी तरह से गर्म होने दें। गर्म कढ़ाई में क्या करना है, ये जो टमाटर की प्यूरी है ना उन्हें डालें। टमाटर कम से कम ये तीन से चार टमाटर की प्यूरी है, ये मैं डाल रही हूँ। प्यूरी डालने के बाद में क्या करें, अच्छी तरह से इनको पका लेना है कम से कम दो से तीन मिनट। दो से तीन मिनट के बाद में क्या करना है, इसमें ही चीनी डालें। चीनी आ, कम से कम ये दो चम्मच के करीब मैं चीनी डाल रही हूँ। आप चाहे तो अगर ज़्यादा टमाटर की बना रहे हैं तो ज़्यादा डाल सकते हैं। उसके बाद में इन्हें अच्छी तरह से मिक्स करते हुए फिर से एक से दो मिनट पका ले। दो मिनट के बाद में इसमें ही स्वादानुसार नमक डालें। उसके बाद में इसमें ही लाल मिर्च पाउडर डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए कम से कम एक से दो मिनट पका ले। एक से दो मिनट हो गया है। ये देखिए आप देख सकते हैं हमारी जो टमाटर की चटनी है कितना, इसका जो कलर है ना कितना अच्छा आया है। आप चाहे तो इसमें फूड कलर डाल सकते हैं या फिर और भी कोई मसाला ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं सिंपल तरीके से ये जो चटनी है ना वो उसे बनाई हूँ। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो हमारी जो चटनी है वो तैयार हो गई है। गैस बंद कर दे और इन्हें हम जो पराठा बनाए हैं ना उन्हें उनके साथ में खाने के लिए सर्व करें। आप चाहे तो ये पराठे के साथ में दही भी सर्व कर सकते हैं। दही से भी इसका जो टेस्ट है ना बहुत अच्छा है, मतलब दही के साथ में भी ये पराठे का जो टेस्ट है ना बहुत अच्छा आता है। तो हम लोग चटनी के साथ में ये जो पराठे हैं ना उसको खाने के लिए सर्व किए हैं। आप देख सकते हैं ये पराठे कितनी अच्छी तरह से बनी है। ये जो पराठे हैं ना इसको ऐसे ही देखकर कितना अच्छा लग रहा है, मतलब कि लाल चटनी और जो पराठे हैं <laughs> इसका जो कॉम्बिनेशन है कितनी अच्छी तरह से लग रही है। आप चाहे तो अगर आप इसमें थोड़ा सा दही अगर ऐड कर दिए ना तो <laughs> मैं बता नहीं सकती इसका जो टेस्ट है, मेरे मुंह में अभी से ही पानी आने लग गई है। तो इस तरह से आप पराठे बनाए खाएं। और अगर आपको मेरे वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।